नमस्कार दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको पैंड की लटक के बारे में बताऊंगा पैंड की लटक का फॉर्मूला क्या रहता है उसके बारे में बताऊंगा वीडियो को पूरा देखिए आखिर में दुसरा तरीका भी बताऊंगा अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक किजे चैनल को सब्क्राइब करना न भूले पैंट की लटक लेने का आसान तरीका बता रहा हो लटक का मेजर्मेंट का यह देखिए पैंट यह तैयार पैंट है पैंट की लटक यह देखिए उपपर से बेल्ड से लेके बीछ का जो जोइन रहता है वहां तक भीक देखिए यह एक तरीका हो गया वहां तक गिन्ने का और उपर का बेल्ड चोड़कर जो आप बेल्ड की मार्किंग चोड़कर जो आता है वो लटक का करें पूरा गिननी का इसे चब्वी सींच आ रहा है बहुत से लोगों को पैंड की लटक कैसे डालते हैं कैसा मेजर्मेंट लेते हैं उसके बारों में पता नहीं है उसके लिए लटक के बारों में छोटा सा वीडियो बना रहा हूं दिखियें आगे से लेके पूरा पिछे तक ऐसा लटक का मेजर्मेंट लेते हैं चब्वीस इंच है अभी मैं आपको बता रहा हूं कैसे डालते हैं इस पर 26 है 26 का हाप करेंगे 26 का हाप आएगा 13 इंच 13 मेंसे आगे का और पिचे का थेड इंच पेल्ट ऐसा 10-8 3 इंच निकालेंगे तो 10 इंच रहेगा तो 10 इंच अपकहब लटक आएगा वने बेखिए हब की ऑगी का सीच अगर कि 10 इंच लटक जालते हम आपको दीका रही हूं यह देखे 13 इंच है 26 का हाप करेंगे पूरी लटक का हाप करेंगे यह 13 है उसमें से आगे का देड़ी इंच और पीचे का देड़ी इंच ऐसा 3 इंच कट करेंगे तो 10 इंच का लटक आएगा यह 10 इंच का लटक आगया और 10 इंच का आप जितना बेड़ लगाते हैं उतना माइनस करेंगे और यह लटक का एक तरीका हुआ अब मैं दुसरा तरीका बता रहा हूँ सीट के मिजर्मेंट से लटक कैसे निकालते हैं अगर आपका सीट 40 है तो लटक आएगा सीट का चाउता बाग सीट आपका जितना रहता है रहेगा पैंड का उसका चाउता बाग लटक आएगा अगर फिटिंग रहेगा तो आदा इंच कम करने का दस में से और लूज रहेगा तो एक इंच बढ़ाने का लूज पैंड को सीट के मेजर्मेंट से यह दुसरा तरीका हुआ है इस तरह आसान